जैसा कि हमने पिछली रिपोर्ट में बताया था, गोरेगांव नगर पंचायत में नगर पंचायत अध्यक्ष आशीष बारेवार के कार्यकाल में कई घोटालों को अंजाम दिया गया है।
आज हम आपके सामने ला रहे हैं घोटाला नंबर दो, पंगोली नदी पर शमशान घाट और सौंदर्यीकरण का काम, जिसकी लागत एक करोड़ अट्ठाईस लाख अठारह हजार रुपए है। इस काम के टेंडर को पास करने के लिए प्राइवेट सात बारह लगाया गया है। नियम के अनुसार वह जमीन सरकारी होनी चाहिए। इस शमशान घाट और सौंदर्यीकरण के काम में भारी गड़बड़ी दिख रही है। इस जगह पर 2017 में पीचिंग और गट्टू लगाए गए थे, जिसको फिर से उखाड़ कर लगाया गया है और उसी का बिल पास किया गया है और पुराने पानघट को रिपेयर करके उसे नया बताकर फिर से बिल पास किया गया है। और यहाँ जो जलप्रपात बनाया गया है वह गोरेगांव और झांझिया ग्राम पंचायत की सीमा में आता है, जिसमें झांझिया ग्राम पंचायत की एनओसी नहीं ली गई है। यह भ्रष्टाचार नगर पंचायत अध्यक्ष और सीईओ की मंजूरी सहमति से हुआ है। यह काम गांव के नागरिकों की सुविधा के अनुसार नहीं हुआ है। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।